हेलो, opclasses के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आप सभी का एक बार पुनः स्वागत है। आज हम लोगों को पढ़ने हैं 27 जनवरी 2021 के मोस्ट एक्सपेक्टेड करंट अफेयर्स। तो चलिए देखते हैं आज का पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी ट्रेन का नामकरण नेताजी एक्सप्रेस के रूप में रेल मंत्रालय ने हाल ही में अनुमोदित किया है? तो हाल ही में केंद्र सरकार ने हावड़ा कालका मेल को नेताजी एक्सप्रेस के नाम से चलाने का निर्णय लिया है। हावड़ा कालका मेल सबसे पुरानी ट्रेनों में से एक है। इसका पहला संचालन 1 जनवरी 1866 को हुआ था। तब इसका नाम 63 अप हावड़ा पेशावर एक्सप्रेस हुआ करता था। 18 जनवरी 1941 को नेताजी सुभाष चंद्र बोस इसी ट्रेन में बैठकर अंग्रेजों को चकमा देकर गोमो जंक्शन से भागे थे। 23 जनवरी 2009 को केंद्र सरकार ने गोमो जंक्शन का नाम भी बदलकर नेताजी सुभाष चंद्र गोमो जंक्शन कर दिया था। चलिए देखते हैं हमारा आज का दूसरा प्रश्न। दूसरा प्रश्न है, किस राज्य ने भारत इनोवेशन इंडेक्स रैंकिंग 2020 में प्रमुख राज्यों की श्रेणी में शीर्ष स्थान को बरकरार रखा है? तो हाल ही में नीति आयोग द्वारा जारी भारत इनोवेशन इंडेक्स में पहले स्थान पर कर्नाटक रहा है। पहले पांच स्थानों में कर्नाटक, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, तेलंगाना तथा केरल पांच राज्य रहे हैं। कर्नाटक को कुल 42.5 अंक प्राप्त हुए हैं, जबकि इस इंडेक्स में सबसे निचला स्थान झारखंड, छत्तीसगढ़ तथा बिहार को मिला है। केंद्र शासित प्रदेशों में पहले स्थान पर दिल्ली रहा है, जबकि पहाड़ी राज्यों में पहले स्थान पर हिमाचल प्रदेश 25.06 अंकों के साथ रहा है। अक्टूबर 2019 से भारत इनोवेशन इंडेक्स को नीति आयोग जारी करता रहा है। वर्ष 2020 के IndiaInnovationIndex में कुल 17 प्रमुख राज्य, 10 उत्तर पूर्वी राज्य तथा 9 शहरी केंद्र शासित प्रदेश शामिल किए गए थे और कुल 36 संकेतकों का प्रयोग किया गया था। वर्तमान में नीति आयोग के उपाध्यक्ष राजीव कुमार, जबकि सीईओ अमिताभ कांत हैं।
चलिए देखते हैं हमारा आज का तीसरा प्रश्न। तीसरा प्रश्न है, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने मुख्यमंत्री बागायत मिशन यानी मुख्यमंत्री बागवानी मिशन के गठन की घोषणा की है? तो हाल ही में गुजरात सरकार ने किसानों के लिए मुख्यमंत्री बागवानी विकास मिशन को शुरू करने की योजना की है। गुजरात के मुख्यमंत्री विजय रूपाणी ने बागवानी विकास योजना को लागू करने की बात कही है, जिसके तहत बागवानी में तेजी लाई जाएगी और हर्बल खेती को बढ़ावा दिया जाएगा। हॉर्टिकल्चर डेवलपमेंट मिशन का पहला चरण सुरेंद्रनगर, कच्छ, साबरकांठा तथा पाटन जिलों में लागू किया जाएगा। बात की जाए गुजरात राज्य की तो गुजरात के मुख्यमंत्री विजय रूपाणी जबकि गवर्नर आचार्य देवव्रत हैं। चलिए देखते हैं हमारा आज का चौथा प्रश्न। चौथा प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य ने ड्रैगन फ्रूट को कमलम नाम दिया है? तो हाल ही में गुजरात राज्य ने ड्रैगन फ्रूट को कमलम नाम दिया है। ड्रैगन फ्रूट प्रमुखता अमेरिका में पिताया के नाम से उगाया जाता है। यह कैक्टस की फैमिली का फल है जिसका वैज्ञानिक नाम हिलोकेरस अंडटस है। ड्रैगन फ्रूट जिसे गुजरात में कमलम नाम दिया है, इम्यूनो सिस्टम को मजबूत करता है। चलिए देखते हैं हमारा आज का पांचवा प्रश्न। पांचवा प्रश्न है, किस राज्य ने भारत इनोवेशन इंडेक्स 2020 में प्रमुख राज्यों की श्रेणी में शीर्ष स्थान बरकरार रखा है? ये प्रश्न रिपीट हो गया है, इसका सही उत्तर है कर्नाटक। चलिए देखते हैं हमारा आज का अगला छठवां प्रश्न। छठवां प्रश्न है, किस देश के साथ भारत ने पनडुब्बी बचाव सहायता एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो हाल ही में भारत ने सिंगापुर के साथ पनडुब्बी बचाव सहायता के एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। पनडुब्बी बचाव सहायता समझौते पर भारत तथा सिंगापुर के रक्षा मंत्रियों की ऑनलाइन बैठक के दौरान यह समझौता किया गया है। चलिए देखते हैं हमारा आज का सातवां प्रश्न। सातवां प्रश्न है, महाराष्ट्र ने नागपुर में गोरेवाड़ा अंतर्राष्ट्रीय चिड़ियाघर का नाम किसके नाम पर रखा गया है? तो हाल ही में गोरेवाड़ा अंतर्राष्ट्रीय चिड़ियाघर का नाम बाला साहेब ठाकरे के नाम पर कर दिया गया है। 2000 हेक्टेयर वन भूमि में फैला गोरेवाड़ा अंतर्राष्ट्रीय चिड़ियाघर भारत के सबसे बड़े प्राणी उद्यानों में से एक है। 26 जनवरी 2021 को इसका उद्घाटन बाला साहेब ठाकरे प्राणी उद्यान के रूप में किया गया है।
नागपुर में स्थित गोरेवाड़ा अंतर्राष्ट्रीय चिड़ियाघर में ली नामक एक बाघिन भी प्रसिद्ध है। इसके घूमने की टिकट दर सौ रुपये, दो सौ रुपये तथा तीन सौ रुपये है। हालांकि गोरेवाड़ा अंतर्राष्ट्रीय चिड़ियाघर के नाम बदलने का विरोध गोंडवाना आदिवासियों ने किया है, जिसके बाद मुख्यमंत्री ने आदिवासियों को भरोसा दिलाया है कि वे एक गोंडवाना थीम पार्क भी विकसित करेंगे। चलिए देखते हैं हमारा आज का आठवां प्रश्न। आठवां प्रश्न है, किस बैंक ने हाल ही में ग्राहकों को विदेशी मुद्रा प्रीपेड कार्ड तेजी से प्राप्त करने में मदद करने के लिए Insta FX mobile app launch किया है? तो हाल ही में आईसीआईसीआई बैंक ने ग्राहकों को विदेशी मुद्रा प्रीपेड कार्ड तेजी से प्राप्त करने में मदद करने के लिए Insta FX mobile app launch किया है। चलिए देखते हैं हमारा आज का नौवां प्रश्न। नौवां प्रश्न है, जो बिडेन संयुक्त राज्य अमेरिका के कौन से वे राष्ट्रपति बनने के बाद उन्होंने शपथ ली है? तो जो बिडेन यूएसए के छियालीसवें राष्ट्रपति बनाए गए हैं। जो बिडेन के साथ डेमोक्रेटिक पार्टी की ही कमला हैरिस ने उनचासवें उपराष्ट्रपति पद की शपथ ली। जो बिडेन का जन्म 20 नवंबर 1942 को हुआ था। उनका पूरा नाम जोसेफ रॉबिनेट बाइडेन जूनियर है। चलिए देखते हैं हमारा आज का अंतिम प्रश्न। अंतिम प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन गणतंत्र दिवस परेड में हिस्सा लेने वाली पहली महिला फाइटर पायलट बन गई हैं? तो हाल ही में bhawna kanth गणतंत्र दिवस परेड में हिस्सा लेने वाली पहली महिला फाइटर पायलट बन गई हैं। भारतीय वायुसेना की झांकी में शामिल bhawna kanth के अलावा हल्के लड़ाकू विमान, Sukhoi thirty, MKI fighter jet तथा रोहिणी रडार के मॉडल को शामिल किया गया था। भारतीय वायुसेना की झांकी का नेतृत्व फ्लाइट लेफ्टिनेंट तनिक शर्मा ने किया था। इस झांकी में कुल छियानवे वायु सैनिक तथा चार अधिकारी शामिल थे। बात की जाए bhawna kanth की तो इनका जन्म 1 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को बिहार के बरौनी में हुआ था। वे मोहन सिंह तथा अवनी चतुर्वेदी के साथ वर्ष 2016 में वायुसेना में शामिल हुई थी और फाइटर पायलट के रूप में वे वायुसेना से जुड़ी थी।